नमस्कार, मैं रिया और आप देख रहे हैं NBC 24। जैसा कि हम सब जानते हैं, बिहार में शराबबंदी है। ऐसे में कई जगहों पर बिहार में शराब बनती भी है और बिकती भी है, लेकिन nitish kumar ने ऐसा दावा किया है कि बिहार में शराब पूर्ण शराबबंदी को लागू किया गया है। ऐसे में बिहार की एक साहसी बेटी ने इतना बड़ा कदम लिया है और इतना बड़ा काम किया है कि हम सारे बिहार वासियों को उस पर गर्व है। क्या है पूरा मामला शराबबंदी को लेकर और बिहार की बेटी ने क्या किया है बड़ा काम, जानिए। खगड़िया में इन दिनों पुलिस प्रशासन लगातार छोटे शराब माफियों के ठिकाने पर छापा मारकर वाहवाही खूब लूट रही है, लेकिन सच्चाई तो कुछ और ही बयां कर रही है। ताज़ा मामला पसराहा थाना से आया है, जहां पसराहा थाना अध्यक्ष के संरक्षण में भरत खंड कोरचक्का में देसी महुआ शराब का कारोबार फल फूल रहा है। जी हां, अगर ग्रामीणों की बात माने तो कई महीने से वहां शराब का धंधा चल रहा था, लेकिन थाना प्रशासन को मिलीजुली होने के कारण कारोबार खुलेआम महुआ सप्लाई करते थे। आपको बता दें, खगड़िया की साहसी बेटी नविता से इन दिनों शराब कारोबारी सदमे में चल रहे हैं। जैसे कि नविता शराब कारोबारी की दुश्मन बन बैठी हो। हम ऐसा इसीलिए कह रहे हैं कि जैसे ही नविता को पता चला कि गांव के बगीचे में शराब बनाया जा रहा है, वो वहां पहुंच गई, वीडियो बनाकर और सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। वीडियो के आधार पर पुलिस ने कार्रवाई की, फिर पुलिस ने भारी मात्रा में शराब भी बरामद किया। इन सब के बीच कानून का सख्ती से पालन करने और करवाने के लिए प्रशासन के साथ आमजन भी साथ देने लगे। आपको बता दें कि नविता ने शराब माफियों की शराब के भट्टियों को अवगत करवाया और नविता कह रही है कि अगर मेरे नज़र में आया तो हम उसे छापेमारी करवा कर ही दम लेंगे। अगर पुलिस कोई कार्रवाई नहीं करती है तो बड़े अधिकारी से भी इसकी शिकायत करने में चूकेंगे नहीं। नविता के हौसले से अब न सिर्फ शराब कारोबारी बल्कि पुलिस वाले भी डरे हुए हैं और किसी मामले में तत्काल कार्रवाई कर रहे हैं। आपको बता दें कि बिहार की साहसी बेटी ने बहुत बड़ा कदम लिया है। उन्होंने जब देखा कि बगीचे में शराब बनाया जा रहा है तो उसने फौरन उसका वीडियो बना लिया और सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। अगर nitish kumar ये दावा करते हैं कि बिहार में पूर्ण शराबबंदी है तो ये क्या चल रहा है? खगड़िया जिला में बड़े आराम से शराब बनाए और बेचे जा रहे हैं।
हम अपनी साहसी बेटी नविता के लिए बहुत बहुत धन्यवाद प्रकट करते हैं। ये तो देखने की बात होगी कि इस मामले में आगे क्या कुछ होता है। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए देखते रहे NBC 24। धन्यवाद।